टाटा का यह शेयर बुलेट रफ्तार से भागेगा। आई एक और good news Tata Motors Tata Motors की कुल डोमेस्टिक सेल में सालाना आधार पर एक प्रतिशत वृद्धि के साथ अस्सी हजार तीन सौ तिरासी यूनिट हो गई। कंपनी ने शनिवार को यह जानकारी दी। कंपनी ने जून 2022 में उनासी हजार छह सौ छह वाहनों की बिक्री की थी। टाटा मोटर्स ने बयान में कहा कि घरेलू यात्री वाहन बिक्री पाँच प्रतिशत वृद्धि के साथ इलेक्ट्रॉनिक वाहन समेत सैंतालीस हजार दो सौ पैंतीस इकाई रही, जो जून 2022 में पैंतालीस हजार एक सौ सत्तानवे यूनिट थी। आईपीओ है दूसरी बड़ी खुशखबरी टाटा मोटर्स के निवेशकों के लिए दूसरी अच्छी खबर यह है कि टाटा ग्रुप की किसी कंपनी का आईपीओ 19 साल बाद आने जा रहा है। हम बात करे रहे हैं टाटा टेक्नोलॉजीज की। कंपनी के आईपीओ को सेबी की तरफ से मंजूरी मिल गई है। बता दें, इस आईपीओ का नेचर ऑफ फॉर सेल का है। इस आईपीओ के जरिए टाटा मोटर्स 20 प्रतिशत हिस्सेदारी को बेचने जा रही है। Tata Motors passenger vehicles limited electric mobility passenger electric mobility limited चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में यात्री वाहन उद्योग में मांग तेजी से बढ़ी है। यह मांग मुख्य रूप से नए वाहनों, खासकर एसयूवी और इलेक्ट्रिक वाहन खंड में रही। उन्होंने कहा, टाटा मोटर्स ने चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में आठ प्रतिशत सालाना वृद्धि के साथ एक लाख चालीस हजार चार सौ पचास वाहनों की बिक्री की।